Hello friends, welcome to my channel. तो आज के वीडियो में हम टॉप 10 ऐसी most underrated crime thriller south Indian movies की बात करने वाले हैं जो हिंदी डब में पिछले कुछ समय में आई हुई हो और वो सभी मूवी हिंदी डब में ऑफिशियली यूट्यूब पे भी अवेलेबल हो। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो इस लिस्ट में आने वाली 10वीं मूवी है तमिलकु एन ओंद्राय आलुथाम। तमिलकु इन ओंद्राय आलुथाम 2015 की Tamil scientific crime thriller film है जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया है प्रतिबंध। मूवी का story, screen play, writing, direction किया हुआ है राम प्रकाश रायप्पा ने। मूवी के लीड रोल में नकुल, दिनेश, ऐश्वर्या दत्ता, उर्वशी और बिंदु माधवी। मूवी को आईएमडीबी में 7 की रेटिंग हासिल हुई थी 10 में से। तो चलिए अब जानते हैं कि मूवी की स्टोरी क्या है। चेन्नई सिटी में कोई एक आतंकवादी एक डेडली मिशन पे है जो सिटी में बॉम्ब ब्लास्ट करने वाला है, लेकिन उस डेडली मिशन में 4 लोग ऐसे हैं जो इनडायरेक्टली और अनजान तरीके से कनेक्टेड है। तो इस डेडली मिशन से वो अनजान लोग सिटी को कैसे बचाते हैं वो जानने के लिए आपको ये पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। इस कहानी में आपको बढ़िया थ्रिल महसूस होने वाला है और आप कहानी के साथ पूरी तरह से कनेक्टेड रहोगे। ये मूवी आपको हिंदी डब में पेन मूवीज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे प्रतिबंध के नाम से देखने को मिल जाएगी। इस लिस्ट में अगली यानी कि 9वें नंबर पे आने वाली मूवी है विद्युमन। विद्युमन 2013 की तमिल क्राइम थ्रिलर फिल्म है जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया है तेज धार। इस मूवी को डायरेक्ट किया है बालाजी के कुमार ने। मूवी के लीड रोल में पूजा उमाशंकर, मालविका मणिकुत्तन, विनोद किशन और जॉन विजय। मूवी को आईएमडीबी में 7.3 की रेटिंग हासिल हुई थी 10 में से। तो चलिए अब जानते हैं कि मूवी की स्टोरी क्या है। रेखा जो एक सेक्स वर्कर है जो एक 12 साल की लड़की को इस सेक्स वर्कर के माया जाल से बचाने की कोशिश कर रही है, लेकिन उसके पीछे 4 लोग पड़े हैं। वो कौन है और वो सब उसे क्यों पकड़ना चाहते हैं, ये सब जानने के लिए आपको ये पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। फिल्म में सभी की एक्टिंग नेचुरल और रियलिस्टिक है और फिल्म का स्क्रीन प्ले भी बढ़िया है। ये मूवी आपको ऑफिशियली हिंदी डब में पेन मूवीज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे तेज धार के नाम से देखने को मिल जाएगी। इस लिस्ट में अगली यानी कि 8वें नंबर पे आने वाली मूवी है डांडूपाल्या 3। डांडूपाल्या 3 2018 की कन्नड़ा क्राइम थ्रिलर फिल्म है जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया है बेखौफ अपराधी। मूवी को लिखा और डायरेक्ट किया है श्रीनिवास राजू ने। मूवी के लीड रोल में पूजा गांधी, मकरंद देशपांडे, पी रविशंकर और रवि काले। मूवी को आईएमडीबी में 6 की रेटिंग हासिल हुई है 10 में से। तो चलिए जानते हैं कि मूवी की स्टोरी क्या है। डांडूपाल्या नाम की एक साइको गैंग है जो सिटी में अपनी दहशत से लोगों को डरा रही है। ये गैंग लोगों के घर में घुस जाती है और पैसे और गहने चुरा लेती है और बड़ी बेरहमी तरीके से उन लोगों को मार डालती है। और ये गैंग लगभग 80 से ज़्यादा केस में इन्वॉल्व है और इन सबको एक काबिल पुलिस ऑफिसर पकड़ लेता है, लेकिन वो सभी अपने आप को बेगुनाह बताते हैं और पुलिस के पास उनके खिलाफ कोई भी सबूत नहीं होता है। आखिर में सच क्या है, ये सब हकीकत में बेगुनाह है या अपराधी है, ये सब जानने के लिए आपको ये पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। ये मूवी आपको यूट्यूब पे ऑफिशियली बी फोर मूवीज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे हिंदी डब में बेखौफ अपराधी के नाम से देखने को मिल जाएगी। इस लिस्ट में अगली यानी कि सातवें नंबर पे आने वाली मूवी है गोली सोडा। गोली सोडा 2016 की Kannada action crime thriller film है, जिसको लिखा और डायरेक्ट किया है रघु जया ने। मूवी के लीड रोल में विक्रम शाहीदेव, तारा, प्रियंका जैन, सीले मंजूनाथ और मधुसूदन राव। मूवी को आईएमडीबी में 8.1 की रेटिंग हासिल हुई है 10 में से। तो चलिए अब बात करते हैं मूवी की स्टोरी की। चार अनाथ लड़के हैं जो एक मार्केट में छोटे बड़े काम करते रहते हैं और अपना गुजारा चलाते रहते हैं, लेकिन किसी एक अच्छे दिन उन्हें मार्केट में दीदी नाम की महिला उनकी मदद करती है और वो मार्केट के एरिया में होटल चालू कर लेते हैं। लेकिन जब होटल उन्नति पे होता है तब एक गैंग उन्हें परेशान करना शुरू कर देती है और होटल भी बंद करवा देती है और उन लोगों की बुरी हालत कर देते हैं। तो अब वो लोग फिर से होटल कैसे शुरू करेंगे और उन गैंग से कैसे सरवाइव करेंगे, ये बातें जानने के लिए आपको ये पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। फिल्म की स्टोरी को बढ़िया तरीके से लिखा गया है और उन्हें बढ़िया तरीके से भी डायरेक्ट किया हुआ है। आपको ये फिल्म देखने में बड़ा मजा आएगा। ये मूवी आपको हिंदी डब में बी फोर मूवीज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे हिंदी डब में गोली सोडा के नाम से देखने को मिल जाएगी। इस लिस्ट में अगली यानी कि छठे नंबर पे आने वाली मूवी है पिकेट 43। पिकेट 43 2015 की मलयालम ड्रामा थ्रिलर फिल्म है, जिसको हिंदी डब वर्जन में सेम नाम यानी कि पिकेट 43 के नाम से ही रिलीज किया गया है। मूवी को लिखा और डायरेक्ट किया है मेजर रवि ने। मूवी के लीड रोल में पृथ्वीराज सुकुमारन, जावेद जाफरी, रेंजी पेनिकर। मूवी को आईएमडीबी में 7.1 की रेटिंग हासिल हुई है 10 में से। तो चलिए अब जानते हैं कि मूवी की स्टोरी क्या है। कश्मीर में एक पिकेट की गार्डनिंग करने के लिए एक इंडियन सोल्जर जाता है और कुछ ही समय में वो दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं, लेकिन उनकी दोस्ती उनकी ड्यूटी पे संदेह करती है और एक आतंकवादी हमले में दोनों सोल्जर फंस जाते हैं। अब वो क्या करेंगे और मूवी में आगे क्या होने वाला है, ये सभी बातें मूवी की स्टोरी बनाती है। ये मूवी बढ़िया तरीके से बनाई गई है, आपको देखने में मज़ा आएगा और मूवी में आपको थोड़ी-थोड़ी देर में थ्रिल महसूस होता रहेगा। ये एक बढ़िया मूवी है। ये मूवी आपको हिंदी डब में आरडीसी मूवी के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे हिंदी डब में पिकेट 43 के नाम से देखने को मिल जाएगी। इस लिस्ट में अगली यानी कि पांचवें नंबर पे आने वाली मूवी है गोली सोडा 2। गोली सोडा 2 2018 की Tamil action crime thriller film है, जिसको हिंदी डब वर्जन में सेम नाम यानी कि गोली सोडा 2 के नाम से ही रिलीज किया गया है। मूवी को लिखा और डायरेक्ट किया हुआ है विजय मिल्टन ने। मूवी के लीड रोल में समुथिरकानी, गौतम मेनन, भरत सीनी, विनोद और सुभिक्षा।
मूवी को आईएमडीबी में 7.3 की रेटिंग हासिल हुई है 10 में से। तो चलिए जानते हैं कि मूवी की स्टोरी क्या है। एक टैक्सी ड्राइवर, एक गैंगस्टर और एक एथलीट सब अपने नाम को बड़ा बनाना चाहते हैं, हालांकि नसीब उनका साथ नहीं देता है और वो सब कुछ खो देते हैं और वो सब अपने नाम को बनाने के लिए फिर से स्ट्रगल करना शुरू कर देते हैं। और उन्हीं स्ट्रगल के दौरान उनके सामने कई मुसीबतें आती है। वो सब मुसीबतें क्या है और वो उनसे कैसे सरवाइव करेंगे, क्या वो अपना नाम बड़ा बना पाएंगे, ये सब बातें जानने के लिए आपको ये पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। इस मूवी में आपको बढ़िया थ्रिल महसूस होने वाला है, खास करके सेकंड हाफ में। मूवी का सेकंड हाफ काफ़ी बढ़िया तरीके से लिखा गया है और साथ ही में डायरेक्ट किया हुआ है। ये मूवी आपको हिंदी डब में गोली सोडा 2 के नाम से ईगल होम एंटरटेनमेंट के यूट्यूब चैनल पे देखने को मिल जाएगी। इस लिस्ट में अगली यानी कि चौथे नंबर पे आने वाली मूवी है सेवंथ डे। सेवंथ डे 2014 की Malayalam suspense crime thriller film है, जिसको डायरेक्ट किया हुआ है श्याम धर ने। मूवी के लीड रोल में पृथ्वीराज सुकुमारन, टोविनो थॉमस, विनय फोर्ट, जन्नी अय्यर और योग जेपी। मूवी को आईएमडीबी में 6.9 की रेटिंग हासिल हुई है 10 में से। तो चलिए जानते हैं कि मूवी की स्टोरी क्या है। जब दो फ्रेंड्स अपनी परेशानी को सोल्व करने के लिए काफ़ी कोशिश कर रहे हैं, तब वो एक आईपीएस ऑफिसर को मिलते हैं जिसका नाम है डेविड, और वो ऑफिसर उनकी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए उन्हें मदद करने लगता है। लेकिन वो लोग और भी बड़ी मुसीबत में फंस जाते हैं। वो बड़ी मुसीबत क्या है और वो सभी मिलकर इसे कैसे सोल्व करेंगे, ये सभी बातें मूवी की कहानी बनाती है। इस मूवी में काफ़ी बढ़िया सस्पेंस डाला हुआ है। जैसे ही ये सस्पेंस क्लाइमेक्स में रिवील होगा, आप उसे देख के शौक हो जाओगे। ये एक बढ़िया तरीके से बनाई गई सस्पेंस क्राइम थ्रिलर फिल्म है। आपको ये फिल्म ज़रूर पसंद आएगी। ये मूवी आपको हिंदी डब में सेवंथ डे के नाम से वी फोर you movies के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे देखने को मिल जाएगी। इस लिस्ट में अगली यानी कि तीसरे नंबर पे आने वाली मूवी है कॉकटेल। कॉकटेल 2010 की मलयालम ड्रामा थ्रिलर फिल्म है, जिसको हिंदी डब वर्जन में नाम दिया है पे बैक। मूवी को एडिट और डायरेक्ट किया हुआ है अरुण कुमार अरविंद ने। मूवी के लीड रोल में जयसूर्या, अनूप मेनन, समृता सुनील और इनोसेंट। मूवी को आईएमडीबी में 7.2 की रेटिंग हासिल हुई है 10 में से। तो चलिए अब बात करते हैं मूवी की स्टोरी की। रवि अब्राहम जो एक सक्सेसफुल आर्किटेक्ट है, जिसकी एक बच्ची और वाइफ है और वो लोग एक हैप्पी लाइफ जी रहे हैं। रवि के ऑफिस में और ऑफिस के बाहर काफ़ी राइवल्स यानी कि दुश्मन है, जो उससे काफ़ी जलस फील करते हैं। और किसी एक दिन रवि जब अपनी वाइफ के साथ कार में जा रहा होता है, तब उनसे एक स्ट्रेंजर कार में लिफ्ट मांगता है, जिसका नाम है वेंकटेश, और रवि वेंकटेश को लिफ्ट दे देता है। लिफ्ट देने के बाद फिल्म की स्टोरी में थोड़ी देर में काफ़ी बड़ा ट्विस्ट आता है। वो ट्विस्ट क्या है, फिल्म में आगे क्या होगा, और लिफ्ट देने के बाद रवि के लाइफ के साथ क्या-क्या आगे होता है वो सभी बातें जानने के लिए, या तो वो सभी ट्विस्ट और फिल्म के आखिरी में आने वाला सस्पेंस जानने के लिए आपको ये पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। इस फिल्म में स्टार्टिंग के 15-20 मिनट फिल्म की एक्चुअल प्लॉट पे आने के लिए थोड़ा टाइम लेते हैं, लेकिन जब एक्चुअल प्लॉट पे आ जाते हैं तब फिल्म में काफ़ी थ्रिल महसूस होने लगता है और थोड़ी-थोड़ी देर में आपको फिल्म में काफ़ी ट्विस्ट देखने को मिलते हैं और फिल्म के आखिरी में आने वाला सस्पेंस आपको हिला के रख देगा। और ये फिल्म हिंदी डब में आपको बिफोर you movies के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे पे बैक के नाम से देखने को मिल जाएगी। इस लिस्ट में अगली यानी कि दूसरे नंबर पे आने वाली मूवी है आ कराला रात्रि। आ कराला रात्रि 2018 की कन्नड़ा सस्पेंस थ्रिलर फिल्म है, जिसको डायरेक्ट किया हुआ है डायल पद्मनाभव ने। मूवी के लीड रोल में कार्तिक जयाराम, अनुपमा गौड़ा, रंगयन रघु और वीना सुंदर। मूवी को आईएमडीबी में 8 की रेटिंग हासिल हुई है 10 में से। तो चलिए अब बात करते हैं मूवी की स्टोरी की। किसी एक गांव में एक फैमिली रह रही है जो काफ़ी गरीब है और किसी एक दिन उनके घर के पास एक साधु आता है और उन्हें कहता है कि उनका नसीब एक ही रात में बदलने वाला है। और उसी सेम दिन कोई एक अनजान आदमी उनके पास आता है और उनकी फैमिली को रिक्वेस्ट करता है कि वो एक रात उनके घर पे रुकना चाहता है, क्योंकि एक गांव से दूसरे गांव जाने के लिए रात में रास्ता सुरक्षित नहीं है, इसलिए उनके घर रुकने के लिए वो रिक्वेस्ट करता है। जब वो फैमिली उस स्ट्रेंजर को रहने के लिए हाँ कर देती है, तब उसके बाद मूवी में क्या-क्या ट्विस्ट आते हैं और उस रात में क्या-क्या घटनाएं होती है, ये बातें पूरी फिल्म के दौरान दिखाई गई है। इस फिल्म के अंत में आपको बढ़िया सा मैसेज और साथ ही में बढ़िया सा सस्पेंस देखने को मिलने वाला है। इस फिल्म को देखते समय आपको थोड़ी-थोड़ी देर पे थ्रिल महसूस होने वाला है। इस फिल्म का suspense out of the box है जो आपको इम्प्रेस कर जाएगा। ये फिल्म आपको किसी भी हालत में मिस नहीं करनी चाहिए। एक बढ़िया कन्नड़ा सस्पेंस थ्रिलर फिल्म है जो हिंदी डब में भी अवेलेबल है, जो आपको बिफोर you movies के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे घातक रात के नाम से हिंदी डब में देखने को मिल जाएगी। इस लिस्ट में अगली यानी कि पहले नंबर पे आने वाली मूवी है आरुवी। आरुवी 2017 की Tamil socio political crime thriller film है, जिसको हिंदी डब वर्जन में सेम नाम यानी कि आरुवी के नाम से ही रिलीज किया गया है। मूवी को लिखा और डायरेक्ट किया है अरुण प्रभु पुरुषोत्तम ने। मूवी के लीड रोल में आदिति बालन, अंजलि वर्धन, लक्ष्मी गोपाल स्वामी, प्रदीप एंटोनी और मोहम्मद अली बेग। मूवी को आईएमडीबी में 8.6 की रेटिंग हासिल हुई है 10 में से। तो चलिए बात करते हैं मूवी की स्टोरी की। आरुवी जो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है और वो काफ़ी सुलझी हुई सीधी साधी लड़की है, लेकिन समाज के कुछ असामाजिक तत्वों की वजह से वो काफ़ी परेशानी में पड़ जाती है और वो अपनी इस परेशानी को लेकर किसी टीवी शो के डायरेक्टर के पास जाती है और अपनी स्टोरी बताने लगती है।
उस टीवी शो के दौरान फिल्म में काफ़ी बड़ा ट्विस्ट आता है। वो ट्विस्ट क्या है और फिल्म में उसके बाद क्या होगा, फिल्म के आखिरी में क्या सस्पेंस डाला हुआ है, वो सब बातें जानने के लिए आपको ये पूरी फिल्म देखनी पड़ेगी। इस मूवी में आपको direction, screen play, story, acting सभी बेहतरीन देखने को मिलने वाला है। सभी ने अपना काम बखूबी निभाया हुआ है। सभी की एक्टिंग नेचुरल और रियलिस्टिक लगेगी। फिल्म में काफ़ी बढ़िया ट्विस्ट और थ्रिल डाला हुआ है, जिसे आप फिल्म देखते समय महसूस भी करोगे और साथ ही में उन सभी ट्विस्ट को देखते हुए आप सरप्राइज भी होंगे। और ये मूवी आपको हिंदी डब में आरूही के नाम से गोल्डमाइंस टेलीफिल्म्स के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे देखने को मिल जाएगी। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। तो यही टॉप टेन ऐसी most underrated crime thriller south Indian movies है जो पिछले कुछ समय में हिंदी डब में आई हुई है। आपको ये सभी मूवीज़ देखनी चाहिए, एक भी मूवी स्किप नहीं करनी चाहिए। इन सभी मूवीज़ की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके वहां से एंजॉय कर सकते हो। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। तो और भी ऐसी साउथ इंडियन मूवीज़ की अपडेट के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज़ की न्यूज़ के लिए, सभी प्रकार के साउथ इंडियन मूवीज़ के टेलीविजन प्रीमियर, यूट्यूब प्रीमियर के रिगार्डिंग कंफर्म और ऑफिशियल अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.